नमस्कार मंदल न्यूस बुलेटिन में आपका स्वागत है आईए पेश करते हैं आज के कुछ प्रमुख वो मुख के समाचा अब तक यह जी आपने मंदल न्यूस के इस चैनल को लाइक वो सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल से जल इस चैनल को लाइक वो सब्सक्राइब जरूर कर दें अमरावती शहर व जिले सहित अलग-अलग इलाकों से वास्ता रखने वाले करीब 78 निवेशकों के साथ 18 करोड 56 लाग 33,634 रुपई की धोकाधड़ी किये जाने को लेकर रिशब सीख्ची द्वरा दर्ज कराएगे शिकायत के अधार पर आज इस्थानी सिटीकूट वाले पुलिस द्वरा इस धोकाधड़ी को अंजाम देने वाले लोगों और वित्तीय संस्ताओं के खिलाप अपरादिक मामला दर्ज किया गया जिसमें दो वित्तीय संस्ताओ पांच लोगों को नामजद किया गया है अनुग्रा घोटाले में अमरौती शहर के भी 40 निवेशकों के करड़ो रुपए फसे हुए हैं और करड़ो रुपए के इस घोटाले को लेकर करीब 18 महा पूर्व शिकायत दर्ज होई थी जिसे लेकर अब दर्ज होई अनुग्रा स्टॉक एंड ब्रोकर प्रावेट लिमिटेड के संचालग परेश मुल्जी कारिया तीजीमंदी.com के संचालग अनिल गांधी एडलवेस कस्टोडियल सर्विसेज एंड़ी विक्रम लिमाएव चीफ रेगुलेटरी ऑफिसर प्रिया सुब्रमन्यम तथा CDSL कंप दिये गए थे जिसके बारे में अमरावती में रहने वाले रिशप सीख्ची वा प्रेश महता सहित शहर के कुछ से निवेशकों ने अमरावती शहर पुलिस आइक्तवले में शिकायट दर्श कराई थी हालांकि वीगत 15 जुलाई को यह जानकरी सामने आई कि इससे पहले मह कहीं जाकर इस मामले में अमरावती शहर में पहली बार अधिकारिक तोर पर पुलिस आइफायार दर्श हुई है सबसे खास बात यह है कि 21 अगत 2020 को उजागत हुए इस मामले की सबसे पहली खबर मंडल न्यूस द्वारा सबके सामने लाई गई थी और विगत 15 जुलाई को ततकालें डीजी भी वो मुंबई के पूरो पुलिस आइफ तो संजे पांडे द्वारा इस मामले की जांश को रोखे जाने के संदर्ब में जारी किये गए आदेश की खबर भी मंडल न्यूस नहीं सबसे पहले उजागर की थी अमरावती की संसर्ब नोनीद रणा की जान को खत्रा होने की जानकरी सामने आई है उन्हें उनके एक शुपचिंतक ने पत्र लिखकर आगाह किया है पत्र लिखने वाले ने यह कहा कि कुछ संदिग्द लोग राजस्तान की सीमा से अमरावती में दाखिल हुए हैं और उन मामला काफी दिनों तक मीडिया की सुर्खियों में रहा वहीं अमरावती में विकत 21 जून की रात उमेश कुली की वरबरता से हत्या कर दी गई थी जिन्होंने भाश्पा नेतरी नुपूर शर्मा के समर्थन में सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेयर की थी इस मामले में सां को लिखे के पत्र में खुद को अमरावती शहर का ही निवासी बताया है और अपने खत में लिखा है कि सांसर नौनीज राना ने थोड़ा संभल कर रहना चाहिए क्योंकि कुछ लोग उनका पीछा कर रहे हैं पत्र लिखने वाले व्यक्ति ने यह भी कहा कि आपने मेरे कामों में बहुत मदद की है मैं एक सरकारी नौकर हूँ आपने मेरा ट्रांस्टर करवाने में भी मेरी साहता की और मेरे पिता की कोवीट संक्रमन काल के दोरान काफी मदद की मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि कुछ संदीद लोग राजस्तान बॉर्डर से अमरावती आये हैं और मुझे ये जानकारी मिली है कि वह लोग आपके घर भी आकर गए हैं मैं उपर वाले से दुआ करूँगा कि आपके साथ कोई अनोहुनी ना हो और आप इसी तरह बड़े से बड़े पदो पर जाएं तुमसा घातपात करने साथी अमरावती में रेकी करूँगे ले आनी ते पुन्ना ही हुँशकता थू त्या अनुशंगा ने आमी राजाबेट पोली स्टेशन में आज तैजा जो जाने ये पत्र पाटोला तेचा अनुशंगा ने यादिका ने आमी रिपोर्ट के लला है त्यावर राजाबेट पोली स्टेशन में तेचा वर करवाई करूल तेचा वर ये फायर दाखल के ला आनित सवकेशिला सुरुवात के लिए विगत 26 जुलाई को पूरो पालग मंत्री को कॉंग्रेस नेता डॉक्टर सुनिल देश्मुप ने पत्रवारता लेकर आरोप लगाया था कि पीम मित्र योजन अंतरगत अमरावती में साकार होने जा रहे मेगा टेक्स्टैल पार्क को मौजुदा राज्य सरकार दोरा अमरावती की बजाए और अंगाबाद इस्तलांतरित करने के बारे में प्रयास किये जा रहे हैं जिसे लेकर राज्यतिक इस्तर पर काफी हंगामा मज गया था और गत्रोज भाषपार की ओर से एक पत्रवारता लेते वे डॉक्टर सुनिल देश्मुख दोरा लगाय गया आरोपों का खंडन किया गया साथी डॉक्टर सुनिल देश्मुख को ही कई तरह के सवालों के घेरे में खड़ा किया गया इस पूरे मामले को लेकर प्रतिक्रिया जानने है तू मंडल नियूज ने पूरो पालग मंत्री डॉक्टर सुनिल देशमूख से संपर्क करते वे प्रतिक्रिया जाननी चाही तो उन्होंने कहा कि पीम मित्र योजना अंतरगत अमरावती में ही मेगा टेक्स्टेल पार्क साक हो रही है ऐसे में अब सरकार में उच्च पदों पर बैठे लोगों को भी इस प्रकल्प के बारे में कोई अन्य विचार करने से पहले दस बार सोचना पड़ेगा यह एक तरह से हमारी सफलता है अगर हम इस विशे को पत्रवारता के जरिये नहीं उठाते तो बहुत संभा में मनपा अयुकत प्रवीन आश्टीकर की अद्यक्षता में और मनपा उपायुकत सुरेश पाटिल वो मनपा चुनाओ अधिकारी अक्षय निलंगे की उपस्तिती में आरक्षन ड्रॉ की प्रक्रिया पूर्ण करते वे प्रभाग निहाए आरक्षन गोशित किया गया जिस से पहले 31 मही को घुशित आरक्षन प्रक्रिया अंतर गत्र अनुसुची जाती समर्ग की 17 वे अनुसुची जाती समर्ग की दो सीटों का आरक्षन पूर्ववरत रख कर OBC समर्ग की 26 और सरोसाधरन महिला समर्ग की 27 सीटों का अरख्षन निकाला गया ऐसे मैं महानरपालिगा की कुल 82 सीटों में से 26 सीटे OBC प्रवर्ग के लिए 17 सीटे अनुसुची जाची समर्ग के लिए 2 सीटे अनुसुची जनजाती समर्ग के लिए और 27 सीटे सरोसाधरन समवर्ग के लिए आरक्षित हुई हैं जिसमें से 50 फीसद सीटे महिलाओं के लिए आरक्षित होंगी महानरपाली का चुनाओ को लेकर विगत 31 मही को निकाले गए ड्राउ को ध्यान में रखते वे अपनी अपनी राजनितिक गोठियां फिट करने वाले चुनाओ लड़ने के इच्छुकों के राजनितिक समीकरण अब आरक्षन की नई स्थिति के चलते डवाडल होते नजर आ रहे हैं क्योंकि अब सक सरोसाधरन प्रबर्ग के लिए रहने वाली सीटों में से कई सीटों पर OBC समवर्ग का आरक्षन हो गया है ऐसे में सरोसाधरन प्रबर्ग के कई इच्छुकों को या तो अपना प्रबाग बदलना पड़ेगा या फिर चुनाओ लड़ने की उम्मीद छोड़ देनी पड़ेगी मनपा चुनाओ के लिए इससे पहले S.C.S.T. वब महीला समवर्ग के हितु निकालेगा आरक्षन के ड्रौ को ध्यान में रखते वई यह आखला निकाला गया था कि आरक्षन की इस्तिती के चलते कॉंग्रेस को चुनाओ लड़ने में आसानी होगी वही नई प्रभाग परदतीव आरक्षन की इस्तिती की वज़े से भाषपा को कुछ मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा वही अब OBC आरक्षन को लेकर ड्रॉ निकाले जाने के बाद कॉंग्रेस के कई दिगर निताओं के लिए चुनाओ लड़ने का रास्ता और भी अदिक आसान हो गया है वही भाषपा के कुछ चर्चित चेहरों को थोड़ा और मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है राजसरकार के कौशले विकास रोजगार उद्यो जक्ताव नावीनिता विभा की प्रधान सचिव मनीशा वर्मा आज एक दिउसी दोरे पर अमरावती पहुंची जिनके प्रमुग उपस्तिती के बीच जिलादीश कारेले के सभागार में आज अमरावती वर नापुर विभा की यूतियों महिलाओं को कौशले प्रधार के आउसर उपलब्द कराने वाले प्रधान सचिव मनीशा वर्मा ने कहा कि महिलाओं में आर्थिक सक्षमी करन को लेकर सकरात्मक्ता निर्मान करने के लिए तमाम आवश्यक कदम उठाए ज इसके साथ ये एक्टिव पॉजिटिव मरीजों की संख्या बढ़कर 154 हो गई है जिनमें से इस समय तीन मरीजों को इलाज के लिए कोविड अस्पताल में भरती रखा गया है वहीं मनपाक शेत्र में 43 पुर्गामिन शेत्र में 108 मरीजों को होम आइसोलेशन में रखा गया दोपर दो से चार बजे तक रिटेल किराना व्यवसाईयों है तू कारिशाला का आईजन किया गया था जिसमें अन्न वा औश्रत प्रिशासन के वरिष्ठादिकारियों दोरह अन्न सुरक्षा वा मानदे कानून को लेकर उपस्तितों का मारग दर्शन किया गया साथी फू न वा मरग दर्श कोंपर आईजला के अन्ना मीवसाईं किया मत्रा जाह दया 9ma जला दर्शक हैं कामगर कल्यांट के अमराथी गट द्वरा आज शुक्रवार 29 जुलाई को छाबडा प्लाट इस्थित ललीत कला भावन में दो पर दो से शाम पांच बजे तक गट इस्तरी समर्गीत इसपरदा का एजन किया गया जिसके उपरांत इस इसपरदा के पुरुसकार गणमानियों के हाथों विजित किये गए इस इसपरदा में चैनी समुक और मुंबई के विक्रोली में तीन अगस को अगस्त करांती दिवस के उपलक्ष में आजजित होने वाली राज्य सरी इसपरदा में हिस्सा लेने का आउसर मिलेगा मध्य रेलवे के भुसावल विभाग प्रबंदक SS केडिया ने गत्रोज अमरावती वबढ़नेरा रेलवे स्टेशन एवं आसपास के परिसर का दोरा किया पता चला है कि अमरावती रेलवे स्टेशन पर मौडल रेलवे इंजिन इश्थापित किया जाना है साथ ही यहां पर रेलवे कोच रिस्टोरेंड भी शुरू किया जाएगा इसके अलावा इस railway station पर railway museum इस्ताफित करने का प्रसाओ भी विचारा धीन है इन सभी बातों को railway station पर कहां और कैसे इस्ताफित किया जा इस बात का जाए जा railway प्रबंदक SS-Kडिया दोरा अपने इस दोरे में लिया गया ऐसी जानकरिये श्री शिवाजी शिक्षा संसा के चुनाओं में उत्रे विकास पैनल ने अपने प्रचार दोरे शुरू कर दिया है संसा के मौझूदा उपाद्यश तथा देशपत के दावेदार नरेश चंद्र ठाकरे के नेत्युतों में विकास पैनल के सभी उम्मीदवारों ने 71 त्रूप से अमरावती जिले के सभी आजीवन सवासदों की भेंट लेना शुरू कर दिया है किस्तानी नगर वाचनले में आज़ित लोकमाने तिलक व्याख्यन माला के तिसरी शिंखला में सुननदा आस्वले द्वारा अपने विचार व्यक्त करते वे कहा गया कि स्वाधिन्दा पूरू काल में लोकमाने तिलक द्वारा प्रतिपादित किये गए शेक्षनिक विचार आज भी बहत प्रासंगीक हैं ऐसे में लोकमाने तिलक को दूरदर्शी शिक्षावीर कहा जा सकता है जिलादिश पवनित कौर ने वन स्टॉप क्राइसे सेंटर के अबारे में जानकरी देते वे कहा कि किसी भी संकट में फसी महिला या यूटी को सुरक्षावर दिकभाल की जरूरत होती है ऐसी जरूरत मन महिलाओं और यूटी के लिए वन स्टॉप क्राइसे सेंटर कारेरत है जिसका सभी संकटगरस महिलाओं और यूटी ने लाब लेना चाहिए किंद सरकारदवरा शुरू कीगी अगनीपत योजना अंतरगत सुशिक्षित व अविवाहित यूगों के लिए सेना में भरती हेक दुआवेदन करने की अंतिम्तिती तीन अगस्त है इस भरती में शामिल होने के इच्चुक उमिदवर इंडियन आर्मी की वेबसेट पर जाकर लॉग इन करते वे ऑनलेन आवेदन कर सकते हैं वश्याद उन्हें 10 अगस से इमेल के माध्यम से प्रवेश पत्र भेजे जाएंगे जिसकी प्रिंट निकाल कर उन्हें भरती की जगावा समय पर पहुंचना पड़ेगा विदर्व क्षेत्र में 17 सितंबर से 7 अक्टूबर तक सेन्हे भरती संबेलन का एजन किया गया है जिसका क्षेत्र के अधिक सेधिक युवाँ दोरा लाव लिया जाना चाहिए ऐसी अपील सैनिक कर लियान अधिकारी मनिश कुमार गायकवार ने की है एक जन्वरी 2018 को भीमा कोरे गाउं में भीम अनुव्याईयों के साथ मार्पिट की घटना घटित हुई थी जिसके निशेट में समुचे राज्य में भीम सैनिकों दोरा अंदोलन किये गये थे लेकिन तत्कालिन सरकार ने आंदोलन करने वाले भीम सैनिकों पर अपराद दर्श किये और इन मामलों को आज तीन वर्ष बीच जाने के बावजुद खारीज नहीं किया गया ऐसे में आल इंडिया दलित पैंथर द्वारा आज जिलादिश को ग्यापन सौपते वे वर्ष दोजर अठरा में भीम सैनिकों के खिलाफ दर्श किये गये मामलों को खारीश किये जाने की मांग उठाईगी देवगाओं के फासे पारदीव आदिवासी संगुदाई के नागरीकों ने आदिवासी फासे पारदी समाज संगठन के बैनर ते ले जिलादिश को सौपे निवेदन में देवगाओं ग्राम पंचायत के सरपन्च द्वारा घरकुल योजना के लिए मंजुर भुगंट की ग्राम पंचायत में पंचेन करने में आनाकानी करने और अतिवश्टी के दोरान भी समाज मंदिर का ताला नहीं खुलने को लेकर शिकायत कीए जिले के बुढ़ना निवासी 25 से दिक किसानों के खेत में जाने वाले पंचायत को शिवन्ता दिलिप जांबूल का द्वारा तारकंपोंड लगा कर बंद कर दिया गया इस आशे की शिकायत आज पिडित किसानों द्वारा जिला जिस से मिलकर की गी साथ ही इस पकडंडी रास्ते को जल से जल खुला करवाने की मांग भी उठाई दी फर्लेंड वाटर पार्क से साथ मोबाईल वा साथ जार रुपर नगट ऐसे कुल 54,000 रुपए का माल चुराने वाले दो आरोपियों को फ्रेजर पुरा पुलिस ने गिरफतार किया है इन आरोपियों ने चोरी किये गए साथ मोबाईल में से चार मोबाईल को OLX से वेबसाइट पर बेट डाला था वहीं पुलिस ने लालखडी निवासी, आरिफ खान, आबिद खान तथा सुफिया नगद निवासी, सुहेल यासिन कामदार नामक दो आरोपियों के पास से साथ में से तीन मोबाईल जब्त करते वे उने गिरफतार किया है शहर में आए दिन घटी चेन इसने चिंग वह अन्य अपरादिक वारदातों पर नकेल कसने तथा आगामी तेवारों के मद्द ने जर शहर में किसी भी प्रकार की अनोहनी घटना को रोखने के लिए पुलिस आई तो 38 के आदेशा नूसार शहर के सभी 10 पुलिस साना ख्षेतर अंतरकर रात्री गाली नाकाबंदी शुरू कर दी गई है जिसके तहर शहर से आने जाने वाले सभी वानों की तलाशी की जा रही है गत्रो चांदुर बजार के कृष्णे कृष्णे कृणी परिसर निवासी रतनाकर पडोले ने पुलिस साने पहुंच कर शिकायद दर्श कराई थी कि उनके घर के सामने हमेशा खड़ी रहने वाली सफेद रंकी स्ट्रिप डिजायर कार अग्या चुरो द्वरा चुरा ली गई शिकायद मिलते ही पुलिस ने तुरंद हरकत में आते हुए नाकाबंदी की और कार की तलाश करनी शुरू की इसी दोरान थूगाव मारग पर एक कार लावारिस पड़ी रहने की सूचना पुलिस को मिली और पुलिस ने तत्काल वहां पहुंच कर कार को जब्त किया औ दोनों युवक फरनीचर का काम करने के लिए अमरावती जा रहे थे मृत्कों की शिनात सोनुव रंजीत के तौर पर हुई है जो जहर खंडी के निवासी बताए गए है आप देख रहे थे मंडल न्यूस बुलिटिन हमारे चैनल को लाइक करे शेर करे और हां सब्सक्राइ तब तक के लिए धन्यवाद